जय हिन दोस्तों भूदपूर सैनिकों के लिए बैकेंसी निकली हुई है और बैकेंसी के बारे में बताऊं तो लगवग 900 से उपर बैकेंसी हैं इसमें भूदपूर सैनिकों के लिए आप देख सकते हैं अलग से रिजर्वेशन दिया हुआ है लेकिन इसमें एक चीज है स्क्रीद या सेनिकों को फuwत पूर और के सब्लकेशन देग सेनिकों को नहीं दिया जाएगा लेकिन आप देख सकते हैं कि जो इस लिए साथ SS की मेरे बता दूंब भूत्पूर सैनिकों को रिजेंट कास्ट वाइज केटेगरी वाइज नहीं दिया जाता है उनको रिजर्वेशन टोटल वैकेंसी का जितना इस्टेट की पॉलसी है उतने इस्टेट के हिसाफ से वैकेंसी दी जाती है लेकिन आप इसमें पहली बार ऐसा देख रहे होंगे कि एक सर्विस्मेन को कास्ट और जात में डिवाइड करके देखेंगे इससे भूतपूर सेनिकों को कितना नुकसान होगा जहां पर कोटा जिनका 5% है तो वहां पर उनको लगबग आधी वैकेंसी का नुकसान हो रहा है उनको भी साड़े साथ परसेंट ही रिजर्वेशन मिल रहा है अभी हम बात कर लेते हैं य यह वैकेंसी जो निकली हुए है कास्ट के आधार पर एक्सर्वेशन को रिजर्वेशन जो दिया गया है यह राजस्तान की वैकेंसी है और राजस्तान में कैसे खेल किया गया है भूतपूर सेनिकों के साथ आप देखेंगे तो मैं पहले तो इसमें सुरू से लेके पूरी बेकंसी के बारे में डिटेल बताता हूँ, इसके बाद एक सर्विस्वान का रिजर्वेशन के बारे में बताएंगे, तो आप कहेंगे कितना बड़ा नुक्सान हुआ है राजिस्थान के भूतपूर सैनिकों का, तो मैं है 2023 को यह नोटिफिकेशन जारी हुआ है इसमें 905 900 05 वैकेंसी है 905 वैकेंसी जिसमें राज सेवाओं की 424 पोस्ट है और अधीनस चेन सेवाओं की जो वैकेंसी है 481 पोस्ट है इसमें अगर देखा जाए राजिस्तान में 12% रहता है तो इसमें 10% भी मान ले तो लगबग 90 वैकेंसी यह एक सेविसमें की होनी चाहिए वैसे तो 100 होनी चाहिए क्योंकि साड़े 12% रिजर्वेशन भूतपूर सैनिकों के साथ होता है राजिस्तान में अभी इसमें बात कर लेते हैं जो राज सेवा है 424 पद है इसमें जो वैकेंसी डिवाइट की गई है अलग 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 डिपार्टमेंट है आप देख सकते हैं राजिस्तान पुलिस सेवा की 481 बैकेंसी है इसमें अभी अलग अलग डिवाइट की गई है डिपार्टमेंट के अनुसार राजिस्तान सहिकारिता अधिनस्त सेवा की 196 बैकेंसी है राजिस्तान तैसीलदार सेवा की 102 बैकेंसी है तो अलग अलग डिवाइट की है इसमें पे लेवल भी लिके हैं तो यानि भूतपूर सैनिकों का आरच्छन आधा कर दिया गया है आप जब देखेंगे इसमें जो एज मांगी गई है एज आयू सीमा में 21 से 40 साल आयू चाहिए लेकिन भूतपूर सैनिकों को एज रिलक्सेशन जरूर मिलेगा इसमें लेकिन आरच्छन जो है वो काफी कम कर दि दिया हुआ है 10 साल इसमें सामान अनारच्छित वर्ग महिलाओं के 5 साल का एज रिलक्सेशन है और बाकी के लिए भी इसमें दिया है लेकिन भूतपूर सैनिकों को 50 साल तक की छूटे 50 साल तक के भूतपूर सैनिक इसमें अपलाई कर सकते हैं इसमें किलियर दिया हुए 15 स सर्विस की होनी चाहिए बूतपूर सैनिक ने और उनको 50 साल एज रिलक्सिशन दिया गया है तो 50 साल तक के बूतपूर सैनिक इसमें अपलाई कर सकते हैं राजिस्थान के यह बूतपूर सैनिक होना चाहिए जो भी अपलाई कर रहे हैं इसमें अभी हमें इसके में हैं उसके बारे बात करें इसमें यह भी बता दें जो इसमें पंजी करण सुर्फ लगेगा 600 रुपए जनरल वालों को और बाकी आर्थिक रूप से कम्जोर वालों को 400 इसके बाद दिव्यांग जन को 400 भूतपूर सैनिक जिस कैटेगरी के हैं उस कैटेगरी की उनको फीस दे होगा दोनों एक्जाम का सिलेबस इसमें दिया हुआ है आपको लिंक मैं डिस्कॉशन दे दूंगा उसके थूरू आप देख सकते हैं भूतपूर सैनिकों को इसमें जो कट आफ आएगी उसमें नियूनतम अंकों का छूट भी दी जाएगी यानि कि जो आपकी बाकी की कट इसमें छूट दी जाएगी छूट तो आटोमेटिक हो जाती है क्योंकि बहुत पूर सैनिकों की इतनी ज्यादा कट आप जाती नहीं है आपको में पैं पर ही उनको लेना पड़त परता है अभी बात कर लेते हैं जो मेयं इसमें चीज आ जाती है बहूतपूर सैनिक राजि कोटा कर दिया है जिससे की कितना नुगसान हूआ है टो टल 900 वेकेंसी में लगवग 100 वेकेंसी भूतफूर सेनिको को होनी चाहिए थी लेकिन आप इसे में देखेंगे भूतफूर सेनिकों की कितनी वेकेंसी है जो पहली पोस्ट है उसके लिए बताने 424 पोस्ट टोटल है जिसमें भूतपूर सैनिकों की जनरल की 6, SC की 1, ST की कोई वैकेंसी नहीं, भूतपूर सैनिक की इसके बाद OBC की 1 वैकेंसी है, EWS की कोई वैकेंसी नहीं, टोटल अगर इसकी जोड़ने तो 1, 1 और 6, आठ वैकेंसी इसकी इस पोस्ट की है, अब दूसरी जो पोस्ट है, उसकी देख लेते हैं कितनी वैकेंसी है, इसमें यह देख सकते हैं, अधिनस्त सेवा की जो वैकेंसी हैं, इसमें एक सरुस्वेन के लिए दिया हुआ है, सबकी केटेगरी दी हुई है, तो आप इसमें जब देखेंगे, तो इसमें टोटल वैकेंसी उसमें 8 थी, इसमें कुछ जादा है, लेकिन तब भी बहुत कम है, अठारा, छे, और तीन, इसके बाद छे, फिर इसके बाद एक, और एक लास्ट में तीन, तो यह अगर टोटल जो ने, तीन, चार, छे, चार, तस, तीन, तेरा, छे, उननीस, और यह लगबग 37 वैकेंसी, 37 और आट, लगबग 45 वैकेंसी भी नहीं है, टोटल एक सरुस्में जो की 90 से उपर, यानि की 100 वैकेंसी होनी चाहिए थी, जो 45 वैकेंसी हो गई, ऐसा क्यों हुआ है, ऐसा इसलिए हुआ है, कि कास्ट वाइस वैकेंसी डिवाइट कर दी गई, भूतपूर सैनिकों की, इसलिए ऐसा हुआ है, अभी मैं बात कर लें, तो बाकी स्टेट में कैस जैसे होता है, जैसे कि इसमें यह दिया हुआ है, अन्रिजर्व जो एक सर्विसमेन है, अन्रिजर्व की अगर 60 वैकेंसी होती है, तो 62 आप इसमें अलग अलग दी हुई है, 60 वैकेंसी होती है, तो उसमें भूतपूर सैनिकों को, उसमें 10 परसेंट या 12 परसेंट कोटा द कोटा होगा उतना जैसे 900 वेकेंसी हैं तो उनका लगवग 90 से भी उपर उनका कोटा होना चाहिए 90 वेकेंसी हों से उपर क्योंकि राजिस्तान में 12.5 परसेंट रिजर्वेशन आरचित है भुद्पूर सेडिकों की तो यह थी जानकारी इस वीडियो में इतना ही वीडियो अच्छा लगा होत लाइक करें चैनल सबसाइब जरू करके रखें जिससे की लेटर जानकारी मिलती रहे थैंक्यू जैह